हाई फ्रेंज वेल्कम टू सोनिया बार्टन चैनल मैं आपके लिए लेकर आई हूँ आज ये बहुत ही इंट्रस्टिंग चिकिन ब्रेड की रेसिपी बहुत ही मज़िदार रेसिपी है क्योंकि देखने में तो ये ब्रेड बहुत ही बढ़िया है ही साथ-साथ इसके अंदर बहुत ही मज़िदार सी स्पाइसी चिकिन फिलिंग जो बना देता है इसको बहुत ज़्यादा देस्टी तो अगर आपको रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक जरूर से कीजेगा साथ-साथ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना और ये घंटी का बटन डबाना बिलकुर न बूलें तो मैंने याँ पर लिया है एक तिहाई कप हलका गुनगुना पानी ही लेना है आपको ताकि इस्ट अपना काम कर सके उसमें डाल दिया है एक चमच चीनी और इसको मिला दें साथ-साथ इसमें जाएगा आधा चमच इस्ट यानिकी खमीर मैं यहापे एक्टिव ड जिससे की इस्ट ब्लूम हो सके तो यह आप देख सकते हैं पंदा मिनिट बाद अच्छे जाग आ गया है पानी में मतलब की इस्ट अच्छे से फर्मेंट कर सकती है बाटे को तो अब इसको ले ले लेते हैं बाउल में और आधा टेबल स्पून इसमें डालाएं मैंने और आधा चमच मैं डाल रही हूं गार्लिक पाउडर सब चीजों को मिला लेते हैं पहले स्पून से और आखरी में जब बिल्कुल आटा सिमट कर आने लगेगा तो अब हम इसको गूंद कर तयार कर लेंगे बिल्कुल चिकना कर लेंगे इस आटे को तो बिल्कुल जब हो गया या बाटा मारा सूखेगा नहीं तो बस अब हम इसको ठक के करीब देड़ दो घंटे के लिए रख देंगे साइड में तो चिकन त्यार करते हैं फिलिंग मैंने या पे करीब एक तिहाई कब चिकन क्यूब्स लिए जिसमें पहले डाला है नमक आधा चमच इसमें ज सुछी तरीके से तो यह मसालेदार से चिकन के क्यूब्स हमारे तयार हो चुके है आप चाहे तो छोटी-छोटी शिप्स भी ले सकते हैं और या फिश्रेड़ चेकन भी ले सकते हैं तो बस इनिक्यूब्स को रखती हूं और प्रिपैर करते हैं फिलिंग कम-मसाला तो मैंन यहां पर दो टेबल स्पून तेल गरम करा है जिसमें दो चौप कीवे लहसून डाले हैं एक छोटी सी डाइस कीवी प्यास डालिए और भूल लेते हैं प्यास और लसन को और जब यह हलका सा इसका कलर चेंज हो गया प्यास बिल्कुल कच्चापन चला गया इसका तो मैंने एक छोटा फाइनली चौप किया और टमाटा डाल दिया इसमें मिक्स कर रहा है और साथ-साथ ही डाल दिये एक छोटी चौप कीवी ग्रीन बेल पेपर हरी शिम्ला मिल जिस पकाएंगे मिक्शर को और उसके बाद हम इसमें डाल देंगे इस तरीके से जो हमने मसाले वाले चिकिन के क्यूप से तयार किये है और अब इन सब चीजों को अच्छे से हम पका लेंगे मैं इसमें एक चमच लान मिर्च और डाल रही हूं बिलकुल ऑप्शनल है अगर दाले वरना ना डाले या फिर आप कटी भी हरी मिर्चों का भी इसमाल कर सकते हैं तो यह फिलिंग बिलकुल अच्छे से पककर हो चुकी है तयार चिकन पूरा कंप्लीटली जब पक गया है तो मैं गैस का फ्लेम ओफ कर दिया है और इसको कर लेंगे अब थंडा तो अब च और इसको एक डो बॉल में कंवर्ट कर देंगे बस हम और फिर इसको डिवाइड कर लेंगे दो पार्ट में तो इसको मैंने गूंद लिया है और इस तरीके से फिर से एक डो बॉल बना लिये और इसको अब दो पार्ट में डिवाइड कर लूँगी मैं तो यह पहला चपाथी के शेप में इसको बेलेंगे थोड़ी बड़ी चपाथी बेलेंगे जो रेगुलर हम चपाथी बनाते हैं उससे बड़ा साइस थोड़ा सा बेलेंगे तो ये हमारी चपाती बिल्कुल तयार हो चुकी है अब इसके सेंटर में मैंने रख दी है चिकन फिलिंग जो हमने तयार करी थी बिल्कुल ठंडा करके आप चिकन फिलिंग को रखे और जब आप chicken filling रखे तो चारो तरफ से आपको जगा छोड़नी है ताकि हम इस तरीके से cut लगा सके तो चारो तरफ जब आप जगा छोड़ेंगे तो बस एक चूरी की मदद से आप इस तरीके से cut लगाते जाए और cut आपको इस size के लगाने जितने flaps आप चाहते हैं कि आपकी bread में आएं तो ये मैंने लगा लिए और एक side से अब हम पहले एक side fold करेंगे फिर दूसरी side fold करेंगे जिससे की बहुत ही बढ़िया एक design आजाता है इस bread पर जो देखने में इसको बहुत ही खुबसूरत बना देती है तो ये देख सकते हैं आप बस simple बहुत ही असानी से fold हो जाती है इस तरीके से bread और ये तयार हो चुकी है बेक होने के लिए हमारी bread तो दूसरी भी मैं इसी तरीके से तयार कर लूँगे और ये देखिए कितना असान है बस एक एक flap उठाते जाएंगे और fold करते जाएंगे fold करते टाइम अकसर ऐसा होता है कि हमें लगता है कि कोई flap extra है या थोड़ा सा बड़ा है कोई strip तो आप उसको अराम से छूरी से cut करके और बाकी को जोड सकते हैं तो कोई भी मुश्किल नहीं है इस तरीके से bread को fold करना और ये दोनों bread मैंने baking tray पे लगा लिए और अब एक अंडा लिया था उसको फेट लिया है और अब मैं इसको डालूँगी बेक करने के लिए प्री हीट कर लिया था मैंने oven 200 डिग्री सेल्सियस पर 20-25 मिनिट के लिए और बेक करूंगी मैं इसको 200 डिग्री सेल्सियस पर ही 15-20 मिनिट तक के लिए जब तक कि अच्छी golden ऊपर से नहीं हो जाती है मारी ब्रेड तो यह देख सकते हैं आप इसको मैंने bake कर लिया है बहुत ही बढ़िया देख रही है ब्रेड बहुत ही कुपसूरत लगती है मुझे यह परस्नली ब्रेड देखने में मैं इसको थोड़ा सा ब्रश कर दो ब्रेड तो बहुत है चीकिन फिलिंग ठाइस होनम भाइब ने ड्रेड लिए जह दवार से लिए बेक्ट च्केप बाट दो जह सकते हैं और जह सांवाथ ही सेया आप भी ऐन बात हाई इसकी जो बिल्कुल धिन स्पाइसी चिक स्पैसी चिकिन फिलिंग है जिसे आप कर सकते हैं अपने अकोर्डिंग ली जैसी आप चिकिन फिलिंग खाना प्रेफर करते हैं सौसिस का इस्तमाल कर सकते हैं और बहुत ही हैं यह स्नाक खाने के लिए क्यों एक एक स्नाक आप उठाएं और सर्फ करें और टेबल पे जब आप इसको रखेंगे तो डेफिनेटली आ करना भूल जाएंगे एक बार इसे ट्राइ करेंगे तो